अपने नाखून पर ये काम करो प्यार पागलों की तरह तडब उठेगा खुद से करेगा बात जी हाँ अगर आप नाखून पर ये काम कर दोगे तो वह इस्त्रिप्रूस आपके प्यार में बेचैन हो जाएगा बेचैन हो जाएगी दिवाना हो जाएगा दिवानी हो लेकिन ये बहुत ही powerful और सक्तिसाली विदी है जिसके करते ही आप देखेंगे जिस भी स्त्रिपुरुस के लिए यह विदी आपने की है वह स्त्रिपुरुस आपके प्यान में बेचैन हो जाएगा आप से मिलने के लिए संपर्क करेगा आपको क्या करना है आपको यह विदी घर बैटे खुझ से अपने आप से कर सकते हैं आपको ना ही किसी तांत्रिक बाबा मोल भी पंडित किसी के पास जाने की कोई आव सकता नहीं है आप खुझ से घर बैटे इस विदी को कर सकते हैं जी हाँ भकतों खुझ से अपने आप से इस विदी को आप कर सकते हैं किसी को भी इस वीजी से अपने करीब ला सकते हैं, तो चलिए आपको क्या करना है, आपको सनिवार के दिन थोड़ा सा सरसो का तेल ले लेना है, ठीक है, सनिवार के दिन सरसो का तेल लेना है, और आपको नहाद होकर स्वच होकर बैठ जाना है, आसन लगा कर बैठ जाना है, और मन ही मन अपने प्यार का ध्यान करना है उसकी चवी उसकी चैरा अपने मन में बसाना है अपने दिलो दिमाग में बसाना है और मन ही मन ध्यान करना है कि तुम मेरे हो और मेरे पास चले आओ इस प्रकार की धारना आपको अपने मन में करनी है ठीक है और सरसो का थोड़ा सा तेल ले लेना है और एक मंत्र बताएंगे वह मंत्र बोलकर इस सरसों के तेल को अगर आप अपने नखूनों पे लगा लोगे तो वह इस्तरी प्रूस आपके वसी भूत हो जाएगी तो चलिए वक्तों वह क्या है मंत्र वसी करन का बहुत ही पावर्फिल मंत्र है मंत्र है ओम हरीम स्रीम अमूकी अमूकी के स्थान पर उस इस्तरी पूरूस का नाम बोलना है आपको सिद्धी वस करू करू स्वार इस प्रकार से आपको मंत्र को बोलना है कैसे बोलना है ओम हरीम स्रीम अमूकी सिद्धी वस करू-करू स्वा अमूकी के स्थान पर उस इस्तरी पूरूस का आपको नाम बोलना है और धियान करना है और इस तेल को आपको इस उंगली से ॹने नाखुनों पर इस प्रकार से लगाना है आपको सभी नाखुनों के उपर इस परकार से आपको लगाना है और मन में उस इस्त्री पुरुस का ध्यान करते हुए इस परकार से आपको लगाते रहना है यह विदी कम से कम आपको 2-3 मिनट तक करनी है यह विदी करने के बाद आप देखेंगे जिस भी इस्त्री पुरुस के लिए आपने नाम लेकर इस उपाय को करा है वह इस्त्री पुरुस आपके बिना एक मिनिट भी रह नहीं पाएगा वह आपसे मिलने के लिए जरूर संपर्क करेगा आपके लिए बेचैन हो जाएगा आपके लिए तडपने लगेगा आपके पास चला आएगा